शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। Asslam o alikum. सर्दी आए और सूप ना बने नामुमकिन सी बात। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ जिसे पीने के लिए हम बहुत ही बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में जाते हैं और वहाँ ये हमें बहुत ही एक्सपेंसिव भी पड़ता है। तो आज हम बना रहे हैं chicken hot and sour soup. Chinese chef की ऑथेंटिक और मज़ेदार सी रेसिपी है। रेसिपी को आपने फुल वॉच करना है और स्टेप बाय स्टेप आपने बनाना है, तो इंशाल्लाह आपको रेस्टोरेंट वाला जायका घर पर मिलेगा। तो चलें आज की हमारी मज़ेदार सी रेसिपी हम बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं हूं अस्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Cooking-with-asma। सबसे पहले हमने चूल्हे पर एक अदद फ्राई पैन रख दिया है। अब इसमें हमने एक खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल डालना है। सिर्फ एक चम्मच ही जाएगा, इससे ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। और चिकन हमने लिया है 300 ग्राम। 300 ग्राम चिकन की मैं परफेक्ट रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी इंशाल्लाह। थाई और ब्रेस्ट हमने दोनों मिक्स लिया है और चिकन को हमने धो लिया है, तो अब इसे हमने फ्राई पैन में ऐड कर दिया है। अब दो मिनट तक हमने चिकन की बुनाई करनी है मीडियम फ्लेम पर। इतनी देर हम इसकी बुनाई करेंगे जितनी देर में चिकन का कलर बिल्कुल चेंज ना हो जाए। इस स्टेप से ये फ़ायदा होता है कि चिकन की जो एक स्मेल सी होती है वो ख़त्म हो जाएगी, वो आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी और बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला जायका आएगा इंशाअल्लाह। आप बोनलेस चिकन से भी सूप बना सकते हैं, लेकिन बोन के समेत जो होता है वो चिकन का सूप बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि आप बोन के समेत ही लें, बाकी जैसे आपकी मर्ज़ी, आप खुद के बॉस हैं। चलें अब इसमें डाल देंगे चार कलियां मैंने लहसुन की ली हैं वो डाल देंगे, और एक छोटे साइज़ का प्याज लिया है जिसे चार टुकड़ों में तकसीम किया है, वही हम इसमें ऐड कर रहे हैं। इसे बस हमने चम्मच चलाकर मिक्स करना है और उसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। इसे हमने पकाना नहीं है बल्कि मिक्स करके बस हम इसमें फ़ौरन से पानी ऐड कर देंगे। और पानी हमने इसमें डाल देना है डेढ़ लीटर। 300 ग्राम हमने चिकन ली है और डेढ़ लीटर इसमें पानी जाएगा। और एक चाय का चम्मच हमने नमक डाल देना है। और अब हम ढक्कन को बंद कर देंगे और इसे बॉयल आने देंगे तेज़ चूल्हे पर ही। और जैसे ही बॉयल आने लगेगा तो हमने चूल्हे को मीडियम टू लो कर देना है और इसे 25 से 30 मिनट तक हमने इसे पकने देना है। चलें अब हम ढक्कन को हटा देंगे और चिकन और प्याज लहसुन जो हमने इसमें डाले थे वो हम निकाल देंगे एक प्लेट में। और चिकन को हमने ठंडा कर लेना है। इसके बाद हम चिकन को श्रेड करेंगे। और प्याज और लहसुन का हमें सिर्फ फ्लेवर चाहिए था, वो आ चुका है, तो ये हम अब ज़ाया कर देंगे। यखनी में हमने कुछ वेजिटेबल्स ऐड कर देनी है। तो एक कप हमने चॉप की हुई कैबेज ली थी, वो हमने डाल दी है। और एक मीडियम साइज़ की हमने गाजर ली है जिसे हमने चॉप किया हुआ है बारीक, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। जितनी देर में हमारी वेजिटेबल्स होंगी इतनी देर में हम चिकन को श्रेड कर लेंगे। और चिकन को हमने बारीक बारीक नहीं बल्कि थोड़ा मोटे ही पीसेस में रखना है, जो मुंह में आएंगे खाते हुए तो बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। बाकी आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप बिल्कुल बारीक भी बना सकते हैं और मोटे भी रख सकते हैं।
मैंने थोड़े मोटे ही रखे थे। चलें, चिकन हमारा श्रेड हो चुका है। इतनी देर में हमारी वेजिटेबल्स भी थोड़ी नरम हो गई होंगी। तो अब हम आ गए हैं फिर से चूल्हे की तरफ। चिकन को हमने यखनी में डाल देना है और बाकी की चीज़ें भी हम इसमें ऐड करते जाएंगे। एक अदद मीडियम साइज़ की हमने शिमला मिर्च ली है जो आधा कप बन रही है, चॉप की हुई, वो हम इसमें डाल रहे हैं। दो खाने के चम्मच हमने इसमें सिरका डाल देना है और तीन खाने के चम्मच इसमें जाएगा सोया सॉस और दो खाने के चम्मच इसमें जाएगा चिली सॉस और एक खाने का चम्मच हमने इसमें डाल देना है ऑयस्टर सॉस। अगर आप रेस्टोरेंट वाला जायका चाहते हैं तो ये तमाम सॉसेस आपने ज़रूर ऐड करने हैं। इनसे आपको रेस्टोरेंट वाला जायका ही आएगा सूप का इंशाअल्लाह। ऑयस्टर सॉस की मैंने आपको बोतल इसीलिए दिखाई है ताकि आपको लेने में बिल्कुल भी मुश्किल ना हो और ये सॉसेस कुछ इतने महंगे भी नहीं आते कि आप ना ख़रीद सकें और ईज़िली आपको किसी भी सुपर स्टोर से मिल भी जाते हैं और ये बहुत ही टाइम तक इस्तेमाल भी हो जाते हैं किसी भी चाइनीज़ डिश में। आधी चाय की चम्मच हमने इसमें कुटी हुई काली मिर्च डालनी है, पाउडर नहीं डालेंगे नहीं तो ब्लैक हो जाएगा सूप। और आधी चाय की चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ सफ़ेद मिर्च, ये आप स्किप कर सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आप काली मिर्च ही थोड़ी बढ़ाकर डाल दें। चौथाई चाय का चम्मच मैं इसमें नमक का ऐड कर रही हूँ। एक चाय का चम्मच हमने पहले डाला था और चौथाई अब डाल रहे हैं। और चार खाने के चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर ले लिया है। आधा कप इसमें पानी डालना है और इसे अच्छे से हमने हल कर देना है और हल करने के बाद इसे हमने यखनी में ही डाल देना है। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद हमने दो से तीन मिनट तक ही पकाना है और इस तरीके से हमारा मज़ेदार सा chicken hot sour soup तैयार हो जाएगा। माशाल्लाह से हमारा बहुत ही ज़बरदस्त chicken hot sour soup तैयार है। आपने एक बार तो ज़रूर ट्राई करना है, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगा। मेरी फैमिली ने तो इसे बहुत ही पसंद किया था, इंशाल्लाह जब आप ट्राई करेंगे तो आप सबको भी बहुत ही पसंद आएगा। चलें मैं आपको एक टिप भी देती हूँ, अगर आप ये मेहमानों के लिए बना रहे हो सूप तो आपने तमाम यखनी तैयार कर लेनी है, चिकन और वेजिटेबल्स तमाम चीज़ें सॉसेस वगैरह भी डाल देने हैं, लेकिन आपने कॉर्नफ्लोर नहीं डालना है। सर्व करते हुए ही इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड करें तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है और आपके मेहमान आपसे बहुत ही खुश होंगे क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार बनता है। आपने एक बार ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपको कैसा लगा। मेरी दिल से दुआ है कि आप सब जहाँ भी रहें हंसते रहें मुस्कुराते रहें, अपना और अपने वालिदैन का भी ख्याल रखें और मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहें और मुझे भी दुआओं में याद रखें। चलें इजाज़त दें, चलती हूँ, फिर मिलूँगी इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।